मैं ये समय दा इड़ी बटी लड़ाई दे बावजू दे इनने लोग शहीद हो गे गाल ओते खड़िया जित्तों शुरू होई सी ओतों भी पिच्छे चलेगी जित्ते संताली जे खड़ी सी तो क्या सेंट्रल ते सेंट्रलाइजेशन हो रही है सेंट्रलाइजेशन बाद र जेड़ी राजनी तक दशादी गल है ओते सब दिसा मने हैं टोटल हताशा है यहो जी हताशा कदे कव्मा चाहं दिया है परन्तू फिर उठ नमास से यहो जी हताशा जिलिए बन्याद हं दिया जदोता के तु तक नहीं पहुच दे तक उठान नहीं हो सकता है एस दशाली द सारे दोशी है, कारण गुरु वली पेठा, हल गुरु वली मुँआ आज दे समय वेच पंजाब, सिख अते सिखांदा जड़ा सारा प्रवन्द है, ओह राजनीती दे वेच महत्त पूर्ण बने होया सिर्फ सिखांदे वेच नहीं, सिखांदों सुवाए बार सारी दुनिया दे वेच, दुनिया दखनी एशिया वेच, तेहं दोस्तान वेच, इसलिए हर किसे दी जड़ी नजर है, ओ किसे ना किसे रूप दे वेच सिखांदे है ऐसलिए सामा है ना जी, ओ ट्रांजीशन दा है, देखो संबे दे नाल कुछ हलाद बन देने पिछले साल ना दे वेचे संग अरश लड़े गे, दो तिन पड़ा ने होदे, छेयार तो लेके, चरासी तक, चरासी तो लेके, वरतमन तक, तिन पड़ा ने, हून इदे विच बड़ा कुछ हो गया है, तो अड़े संबने है, हून ऐसलिए सिख राजनीती जिस पड़ाते खड़ी है, उस तो साननों एक क्वांटम लीप लेनी चाहिए है, अज पंजाबी सुबे दा एह हाल कर देता है साड़ी लीडर्शिप ने, के अज जे, अज एता खुदाना खा सकता है, कुछ नहीं कर सकोंगे. अज असी एक भी गल पूल जाने है, इस गल उस साड़े ट्रांसफर आफ पावर होई है, एते हजे तक ब्रेटिस सरकार है जिड़ी, ओही अप्रेशनल है, जिड़ी ओस पहला ली सरकार है, ओही इते कम कर रही है, कोई साड़ी नमी ता इत पंजाब दा कुछ मा प्लिटिकल इशू ते कुछ जस्ट आल जस्ट लिस्ट आउट किड़े, किसे भी प्लिटिकल गुरुप ने, पार्टी ने, उनिस सो ती पैंटी तो लेके, आज तक वफादारी ने कीती पंजाब नार्ट, ते ओह जेड़े अलेक्शन सिस्टम दे व पंजाब दे मुद्यानू हाल कराऊना, कोई हाल करा नी सके, जदू लोड पाई पार्लिमेंट दे वेचते, ओ स्टेट दे हाक विच पोगते, उन्हाने कौम दी जवानी दा भी कान कीता, ते होर भी बहुत कोज कर रहे हैं। फिर सेंट्रलाइजड ब्रॉक्रेसी खड़ी किती जाएगी, बड़ा पारी स्ट्रक्चर खड़ा किता जाएगा, ते जेड़ा ब्रॉक्रेसी चागया, ओह अपने पांथलानों टुट गए, ओ एक कौम बन जुगा बखरी, अते ओह पैरासाइट दे रूप च अपने ही प जाएगा, ओचिंता कर रहे हैं, ओधे वेचा तेन चीजा जिडिया ने ओव साड़े त्यान दी मंग कर दीयाने, के जेड़ा स्टेट दे हुन तक मॉडल चल दे आ रहे है, ओधी एक साधी व्यक्या है है, के ओव बन्दे नूं सिखा उंदे ने, ते सिदा उंदे ने, ते टेम कर देने, जिए आपके जानवर नूं कबू करके सिखा लेने तो साधे कम कर दा, ते होन दे जेड़े स्टेट दे मॉडल देने, उनना दे वेचे इनसान दी हस्ती, एक टेमड एनिमल तो बद नहीं है, इदी समने जड़ा खालसा मॉडल है, ओव बन्दे नूं खालसा खुद खुदा बनो दे, तो ओदी जड़ी डिस्टिंक्शन या ए एक खालसा मॉडल दी, इनना दा रहा दे होते हैं भी ओकेस इनसान दी सरजना करदा या मॉडल, ते एदे चुकेस तरह ने इनसान दी सरजना होएगी, पबलिक पावर वरसे स्टेट, पबलिक पावर ना किन दर सर्थ खुद दे केवल आकाल तक थ तरह कम्युटि दा, जेरा एक वार था रहा है एक देहीं पावर विचन दा वरदा रहा है, फ्र नहीं आए रहा है, दिर रहा क्दैजुनितर नुद्ण कुछ नहीं कार सकांगे। पान साल ते आठ मीने काम कीता है। तो असी अपनी एक टोटल कौम भी उस तरीके ना जुनाइटर नहीं कर सके। कि कोई सियासत किसे एक आम नहीं आ रही ते सियासत स्पेस भी है नहीं। स्पेस ऐसे नहीं संभा लड़ दिया है। जे ए मौका असी ना संभाल लेया। ते फिर उसे खाना जगी जो होंगे। जिनाचे सियासत दे सारे रंग तुरे होए नहीं। प्राइणी ट्रेजडिया कि उन्हांने अपनी निशानने शाड़ देती। जिन्नु डर्ट वुलकार सेंग बैठेने पंथ तकता शाड़े ती। पांथ होना बड़ा जुरूरी थी। असे पांत देना जुड़े होए पांत ही साधी जिंद्गी ये पांत ही साधा निशानना है ते पांत दा जुड़े चर्दी कला हुई साधी मन्जल है श्रोमनी कमेटी को ले अकाल तक्ताना परबंद नहीं होना चाहिए दा आल इंडिया गुर्दवारा एक्ट दे विच भी पंजेत अक्ता दी शमूलियत नहीं होनी चाहिए दी पंजेत अक्ता दा परवादे के इंडीपेंडेंट सिख जते बंदी कोड़े होना चाहिए दा पां में किसे भी तरीके दा दी ओ जते बंदी बढ़े पर आप उन्हों अमल चे किन्नाक उतार दे इता उन्हां बर्गदान सदे नहीं करते सदे के दोख्यों की होगा तो फेर मैंके नहीं अटी बड़ी जटा बर्गा जिटा शिखी दे बढ़े पां से तक्या जा जा चुक्या और उन्हाल अपनी लेके चल सकता फेर जेड़ा साथे तरंबदली दा मामला होर मामला और बहुत सरे उन्हां जुड़े होए ने डेरेदार दा देतारी गुरुआ दा उन्हां फेर ये मसले हाल होने है और नुभी छनू उसका गलते पढ़्दा पांदी बजाए ओ गलते स खालसा राय निती है ओ खालस निती होएगी ओ दूसरी राय निती नड़ो अलग निती होएगी जेड़ा जो भी चल रहे है उस नड़ो अलग जे खालसा अलग है ता राय निती भी जड़ी है सिख राय निती हो दूसरे नड़ो अलग राय निती होएगी सिखी दा मंतव की है, सिखी दा मंतव है गुरु साब दे शब्दनों परचारना, और गुरु शब्द की है, गुरु दा शब्द कहेंदा है कि मनुख मातर अजाद होनी चाहिदी है, गुरु दा शब्द कहेंदा है हन्ने हन्ने मीर होना चाहिदा है, हर एक आदमी सौवरेन ह होना चाहिए है इस नो जरह तो सी ट्रांसलेट करके देखो प्लिटिकल फिलोस्टी देविचे गल किसे जंदी है उत्से गुरूब लेके जंदा है इस चीज नो कि जदों भी असी वचार चाचा कर दें हैं किसी गल कर दें हैं अपनी असी सदान तक ता और ते जड़ी गल है प्रांतो सी आम जीवन देविच एक दूसरे दा ख्याल नी रख़दे जड़े साथे सिंबल्स ने जदों सी एक छोटा मकसद लेके एक दूसरे नो नीमा दखौन वास्ते कोट के चैरी देविच जन्या लड़ाई चागड़ा हो गया लड़ाई चागड़े दा कार्ण टीक हाजे बाच केस चाके दुखांदाजी मेरे ने केस एजदा करता फलाना करता असी एस पसे बल क्यों क्योंके जजबातां देना अगल खेड़ी जन्दी है साड़ा जब समना जड़ा खाल साजी ओ बड़ा कुछ पर चले होन चोगो निंदा चोगो निंदा देविचे और उदी नुक्स कड़ने जलंग जानता है असी पॉस्टिवी सोच के के स्टांग देनाल जो आज इशू जाए ने इनों होर के लेके जाओ और एस नुँ मतलब कि में तुसी हागे के गलोबली गलोबल और जिमें शीरी जाए याज़ा गरिवे थे के री स्ट्रवट्टिंग होनी है, होनी होनी है, को दरता नेम है ऊस रीस्ट्रवक्छिन दे विच्चो ताड़ी नीकल्ने ते तबदीलीयां सबकोंटिनेन्ट जो ऑनी चैड़ ते एस करके सान। तबदीली ली जियू पॉलिटेकस ली पर पेर होना चाहिए दा क्योंके सदान्द की या खालसे दा जुलम दा नास मजलूमरी राखी पंथ दी अनक आते गैरत ते सर्बात दा पला जदो खंडे की पॉल चिकाई जान दिया ता लग साथा सिंग हो जान दा जिड़ा सिंग है उसने खालसा बढ़ने ही बढ़ना जे सिंग होके हो चकरैल बढ़ने आता फिर खालसा नहीं है क्योंकि परजा ने खालसा रूप दे चो मुगल पास शाही नहते है लिया इसे करके हो सरकारे खालसा बढ़ी